हेलो दोस्तों, मैं हूँ पूजा, स्वागत करती हूँ आपका मेरे चैनल में। आज का जो रेसिपी है वो एक नाश्ता का रेसिपी है जो कि आपको प्रोटीन से रिच रहेगा और इसमें फाइबर भरपूर भी रहेंगे, क्योंकि मैं होल moong यूज कर रही हूँ, साबुत moong जो होते हैं वही यूज कर रही हूँ। ये बहुत ही हेल्दी होता है। इसको अगर आप वेट लॉस के लिए आप सोच रहे हैं तो इसको यूज कर सकते हैं। इस चिल्ले को ये दो कटोरी मैंने moong लिया है, साबुत moong, और उसी कटोरी से एक कटोरी sabudana ले रहे हैं। sabudana आप छोटा वाला या फिर बड़ा वाला जो भी आपको अवेलेबल हो ले सकते हैं। और ये मैं सात से आठ जने के लिए बना रही हूँ। आप चाहे तो क्वांटिटी कम ज़्यादा कर सकते हैं अपने हिसाब से। अब इसको धो के अच्छी तरह से इसको चार से पाँच घंटे के लिए पानी के साथ रख देंगे डुबोकर, जिससे कि ये फूल जाए अच्छी तरह से, moong भी और sabudana भी। ये चार पाँच घंटे हो चुके हैं। देखिए sabudana कितनी अच्छी, अच्छी तरह से फूल चुका है और ये moong भी अच्छी तरह से फूल गया है। और ये इसी के साथ हम एक कटोरी पोहा ले रहे हैं। जिस कटोरी से मैंने सभी सामग्री ली थी उसी कटोरी से एक कटोरी पोहा ले रहे हैं। पोहा को भिगोने की ज़रूरत नहीं है, इसे बस धो लेंगे हम, दो तीन पानी से धो लेंगे अच्छी तरह से। उसके बाद इसको हम यूज करेंगे। आप चाहे तो इसमें थोड़ी सी और ये मसूर की दाल वगैरह भी डाल सकते हैं, उससे ही बहुत ही टेस्टी बनता है। ये हमारा पोहा धुल चुका है। अब मिक्सर ग्राइंडर लेंगे और मिक्सर ग्राइंडर में सभी इंग्रेडिएंट्स जो हैं वो डाल देंगे हम और फाइन पेस्ट बना लेंगे। आप चाहे तो moong को स्प्राउट करके भी इस रेसिपी में डाल सकते हैं, वो और भी हेल्दी होगा आपके लिए। ये देखिए moong हमने पीस लिया है और उसी मिक्सर ग्राइंडर में हम डालेंगे अदरक। अदरक का टुकड़ा थोड़ा सा डालेंगे, इससे और भी टेस्टी लगता है ये। और उस जो पोहा हमने धो के रखा था वो भी डाल देंगे, अदरक डाल देंगे और जो sabudana था भिगो के रखा हुआ वो भी डालकर इसको भी अच्छा सा पीस लेंगे। थोड़ा सा पानी डालकर पीसेंगे और इसको पीसने के बाद उस moong में ही अच्छी तरह से मिला लेंगे। अब एक अलग बर्तन में थोड़ा सा ले लिया है हमने और उसमें हम डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक और इसमें थोड़ा सा दो से तीन चम्मच बेसन, चने दाल का जो बेसन रहता है वो डाल देंगे। आप चाहे तो चने के दाल को भी इसी के साथ भिगो कर इसमें पीस सकते हैं। और ये कुछ वेजिटेबल्स है, करी पत्ता है, अदरक, मिर्ची, कैप्सिकम, टमाटर, प्याज, बीन्स, गाजर भी आप डाल सकते हैं अगर अवेलेबल हो घर में तो डालें, वरना नहीं भी डालेंगे तो ये बहुत ही टेस्टी लगता है।
अब इन सबको इसमें डालकर अच्छी तरह से मिला देंगे। सोडा वगैरह ये सब जो कुछ है वो सब डालने की कोई ज़रूरत नहीं है। इन्हीं सब इंग्रेडिएंट से ही बहुत ही टेस्टी बनता है। अच्छी तरह से मिलाने के बाद इसको तवे के ऊपर जैसे आप चिल्ला बनाते हैं वैसे नॉर्मली अब इसे बना ले और इसे चटनी के साथ सर्व कर दे, बहुत ही टेस्टी है। Okay friends, bye.